नमस्कार दोस्तों, TradeClue के इंडेक्स एनालिसिस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए देखते हैं और प्लान करते हैं कि nifty banknifty में कल कौन से लोकेशन पे ट्रेड्स लेने चाहिए। तो nifty का फिफ्टी, nifty फिफ्टी का या फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम का चार्ट लगा लिया है। फिफ्टीन मिनट्स टाइम फ्रेम में ये क्लियर एक resistance है, ये अपने TradeClue के चार्ट पे भी आप मार्क कर लीजिए 18,770 ये क्लियर resistance है। अब क्यों ये resistance है ये तो आपको दिख ही रहा है, क्योंकि पिछली बार भी यहाँ से ही मार्केट एक बहुत बड़ा फॉल आया था मार्केट में। सो आइडियली ऐसे ही होता है, जब मार्केट फिर से उसी लेवल पे चला जाएगा तो आइडियली फिर से सेलर्स, अब जिन जिन लोगों ने यहाँ सेल किया होगा फिर से वही साइकोलॉजी होती है कि हाँ जिनकी भी अपॉर्चुनिटी ये छूट गई है, मिस आउट हो गई है, वो फिर से एक बार मार्केट को उस लेवल से नीचे लेके आने की कोशिश जरूर करेंगे। तो चलिए टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगा के देखते हैं कि कहाँ support resistance है और कहाँ ओपनिंग के हिसाब से। अब एक चीज इंपॉर्टेंट हमारे लिए मार्केट्स के लिए ये है, क्योंकि यूएस मार्केट्स में आज फेड की मीटिंग होने वाली है, तो ब्याज दरों पर बेसिकली जो भी स्टेटमेंट आएंगे उनकी, या कम करेंगे बढ़ाएंगे, तो उस हिसाब से बेसिकली यूएस के मार्केट्स रिएक्ट करेंगे, या तो गिरेंगे या तो बढ़ेंगे। तो होगा क्या कि कल हमें बेसिकली अगर गैप अप गैप डाउन मिल गया मार्केट, तो ही मुझे लगता है कि बेसिकली ज्यादा अच्छा खासा मोमेंटम होगा। क्योंकि यहाँ पर एक चीज गौर करने जैसी देखिए कि banknifty को ऊपर जाना नहीं है, लेकिन nifty को ही अकेले को ऊपर जाना है। सो ये कभी पॉसिबल होता नहीं। आइडियली आप जब भी, आप भी एक ट्रेडर हो तो आपको पता है कि आइडियली अगर nifty भी ऊपर जा रहा है तो banknifty भी ऊपर जाता है, लेकिन पूरी तरह से एक उल्टा ही काम हो रहा है कि banknifty को नीचे गिरा रहे हैं और nifty को रोज बरोज बढ़ाते ही जा रहे हैं। और आज भी अगर आपने देख लिया होगा कि live market analysis में क्लियरली हमने मार्केट का बॉटम पकड़ा था और डेज हाई के आसपास ही हमने टारगेट का यहाँ पर हमें टारगेट अचीव हुआ था। तो यहाँ पर अब support और resistance एक बार मार्क कर लेते हैं, तो ये एक क्लियर resistance है और यहाँ पर दो लेवल्स भी है। और support की बात करें तो ये एक support होगा 18,700 का, ये जो लेवल है ये एक support का काम करेगा। क्यों? क्योंकि यही से आज के दिन की रैली हुई है। कभी भी याद रखिए प्रीवियस डे जब भी अगर एक रैली हुई है मार्केट में तो डेफिनेटली एक अच्छा खासा बेसिकली ये होता है, वहाँ वहां पर support बिल्ड होता है। और यहाँ पर भी एक थोड़ी सी आफ्टरनून एक ये वाला जो लेवल है ये भी एक अच्छा खासा support का काम करेगा। अब कल हमें क्या चाहिए, तो बेसिकली हमें यही चाहिए कि मार्केट या तो फ्लैट ओपन हो या तो गैप अप, बहुत ही बड़ा गैप अप हो जाए या बहुत बड़ा गैप डाउन। अब इसके पीछे का रीजन क्या है बताता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी आप देख सकते हो कि 12 तारीख से लगभग 18,570 से मार्केट भाग ही रहा है। 18,570 से nifty क्या कर रहा है, कंटिन्यूस ऊपर ही जा रहा है। तो जिसने भी कॉल लिया है या जिसने पुट बेचे हैं, जो भी ऑप्शन वाले हैं, जिन्होंने भी फ्यूचर्स में सौदा बनाया है, तो वो प्रॉफिट हर रोज देख रहे हैं, हर रोज उनके एंड ऑफ द डे में उनका प्रॉफिट ही दिख रहा है। तो होता क्या है, अब अगर एक्सपायरी का उनका व्यू था कि यार चलो 18,780 या 18,800 मार्केट पहुंच जाएगा, तो आइडियली वो प्रॉफिट बुकिंग के लिए बेसिकली ये करेंगे, आ, उनका एम होगा कि प्रॉफिट बुकिंग करना। तो फ्लैट अगर ओपन होता है तो वो तो सबसे बेस्ट ही है, क्योंकि यहाँ पर अगर रेंज बना देता है, इस जोन में अगर रेंज बन जाती है, ये वाला जो जोन है डीएस और एमआर के बीच वाला जोन, और उस रेंज को जिस भी डायरेक्शन में ये सेकंड हाफ में ब्रेक करेगा, फर्स्ट हाफ हमें यही चाहिए होगा कि ये साइडवेज चला जाए, इसे ये कहीं नहीं जाए, वही हमारे लिए सबसे बेहतर है। और वो ये जोन एक बना दे कि यार हाँ ठीक है, एक जैसे 15 मिनट्स पे कंसोलिडेशन की जोन होती है वैसे ये बना दे। और अगर ये जोन बनाता है सेकेंड हाफ में एक बहुत अच्छा ट्रेड मिल सकता है अप साइड के लिए। यस डेफिनेटली अप साइड भी हो सकता है वो, लेकिन ज्यादा मजा तब आएगा या तो मार्केट बहुत बड़ा gap up gap down open हो जाएगा या तो गैप अप, क्योंकि होगा क्या कि अब मार्केट कंटिन्यूस, एक चीज याद रखिए, मार्केट कंटिन्यूस अपसाइड जा रहा है तो इसका मतलब सीई के प्राइसेस बढ़ गए होंगे, ये चीज याद रखिए। तो अगर एक, आप एक ऑप्शन सेलर होते तो डेफिनेटली एक्सपायरी के दिन आप देखते यस कॉल के प्राइसेस ज्यादा है, तो डेफिनेटली अगर market <clears throat> basically gap down open होता है तो क्या होगा कि वो एडजस्ट करने के लिए मार्केट दौड़ेगा, बहुत तेजी में दौड़ेगा कॉल और पुट के प्राइसेस। तो आइडियली एक्सपायरी के दिन वैसे ही होता है कि अगर एक्सट्रीम गैप अप या गैप डाउन ओपन हो जाता है तो एक्सपायरी के दिन एडजस्ट होने के लिए प्रीमियम के प्राइसेस वो बहुत ही तेजी में मार्केट भगाते हैं और उस, उस मोमेंटम का ही हमें फायदा उस समय लेना होता है। तो उस समय डर के कम क्वांटिटी ट्रेड करके फायदा नहीं, क्योंकि एक्सपायरी का दिन सबसे बढ़िया दिन होता है ऑप्शन बायर्स के लिए भी सेलर्स के लिए भी। सो हम, हम तो यही उम्मीद हमें रखनी चाहिए कि गैप डाउन ओपन हो। गैप डाउन अगर इस जोन में कहीं पर ओपन होता है तो यस डेफिनेटली एक अच्छी खासी बाइंग अपॉर्चुनिटी जिन्होंने भी मिस किए वो एक बार तो मार्केट को ऊपर लेके जाने की कोशिश करेंगे। और सेम वे अगर गैप अप ओपन हुआ है तो एक बार तो मार्केट को वो इस प्रीवियस डे क्लोज और इस लेवल्स के आसपास लाने की कोशिश जरूर करेंगे। तो banknifty देख लेते हैं। banknifty का भी यहाँ पर अपने आवरली टाइम फ्रेम लगाया तो banknifty आप जैसे देख सकते हो कि कहीं जाने की उसकी इरादा ही नहीं है फिलहाल। तो पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पे चलते हैं और support resistance मार्क कर लेते हैं और इसके साथ हमारे TradeClue के टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल भी लगा लेते हैं। तो टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल यहाँ हमने लगा लिए हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट support है, ये चीज याद रखिए। हम हमेशा forty three eight hundred, forty three eight fifty से फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड ये support जब तक ब्रेक नहीं होने वाला है तब तक कुछ नहीं करेगा banknifty, ना तो कोई सेलर हिम्मत भी करेगा। यस ये लेवल के ऊपर अगर सस्टेन हो जाता है, अगर इधर आता है सस्टेन होता है कम से कम एक से दो घंटे के लिए यहाँ पर कंसोलिडेट करता है फिर ब्रेकडाउन करेगा, तो यस डेफिनेटली एक ब्रेकडाउन हो सकता है। तब तक के लिए हमें इस चीज का डर नहीं लगना चाहिए कि, क्योंकि देखिए एक चीज यहाँ पर आप आजमा रहे हो, यहाँ पर तीन ग्रीन बॉक्सेस है, मतलब कोई ना कोई बायर जरूर आ रहा है, यहाँ पर भी रेड बॉक्सेस है, मतलब यहाँ पर भी सेलर जरूर आ रहा है। तो इस रेंज में बेसिकली क्या किया है, banknifty को पकड़ के रखा है। अब इस रेंज का क्लियर होना बहुत जरूरी है। इस रेंज को या तो अपसाइड में तोड़ दे या तो डाउन साइड में। इससे होगा क्या बेसिकली, अगर ये अपसाइड या डाउन साइड में ब्रेक होगी तो हम ऑप्शन बायर्स के लिए फायदेमंद होगा, क्योंकि एक रेंजिंग मार्केट, trending मार्केट मिलेगा। अब हमें क्या मिल रहा है, एक रेंजिंग मार्केट मिल रहा है। रेंजिंग यानी क्या, एक एंड में जाता है फिर से दूसरे एंड पे आता है, दूसरे एंड से फिर से दूसरे एंड में जा रहा है। सो ये रेंजिंग मार्केट खत्म होने के लिए इस रेंज का निकलना बहुत जरूरी है। इस रेंज ये निकाल देगा तो ये डेफिनेटली एक अच्छी खासी अपसाइड या डाउन साइड मिल सकती है। अब यहाँ पर फ्लैट ओपन होता है तो कोई फायदा नहीं, क्योंकि फ्लैट ओपन होगा तो ऑलरेडी यहाँ पर सारी प्राइसेस डीके हो चुके हैं। वेनसडे का पूरा दिन उन्होंने लगभग ग्यारह बजे से लेके दोपहर के तीन बजे तक एक ही रेंज में रखा तो यस डेफिनेटली तो हो सकता है अगर फ्लैट ओपन हो तो वो कोशिश करें, क्योंकि प्राइजेस ऑलरेडी डीके हो चुके होंगे तो ऑटोमेटिकली वो ही ये कोशिश करेंगे बड़े प्लेयर्स मार्केट को अपसाइड या डाउन साइड लेके जाने की। तो एक रेंज के लिए हमें वेट करना होगा। यस डेफिनेटली एक गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पर एक चीज याद रखिए, वीकली support भी है, यहाँ पर डेली support भी है, तो ये जोन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, यहाँ देख के ही सेल कीजिए यहाँ पर, क्योंकि हो सकता है जो रिवर्सल आएगा वो बहुत तेजी वाला रिवर्सल आ सकता है। बहुत दिनों से ये देखिए ये कोशिश कर जरूर कर रहे हैं, बहुत कोशिशें कर रहे हैं नीचे लाने की banknifty को, लेकिन ला नहीं पा रहे वो। सो अगर ये ला नहीं पा रहे कल एक्सपायरी का डे, तो बहुत बड़ी शॉर्ट कवरिंग आ सकती है जो हमें फिर से लेके जाएगी डीआर और डब्ल्यू आर तक। अब एक्सट्रीम गैप अप ओपन हुआ तो क्या करना है, एक्सट्रीम गैप अप ओपन होने पे देखिए बाइंग कभी भी इमीडिएटली नहीं आती है, एक्सट्रीम गैप अप ओपन होता है यहाँ पर वेट कीजिए कंसोलिडेशन का। कंसोलिडेशन हो सकता है आधे घंटे के लिए कंसोलिडेशन करें, हो सकता है एक घंटे के लिए कंसोलिडेशन करें, और फिर अगर निकालेंगे तो यस डेफिनेटली एक हमें एक से दो घंटे के कंसोलिडेशन का, क्योंकि आगे resistance नहीं है। एक चीज याद रखिए, जब आप गाड़ी चला रहे हो और स्पीड ब्रेकर्स बहुत हो, क्या आप तेज गाड़ी चलाओगे क्या नहीं चलाओगे? सेम वे यहाँ पर भी <clears throat> एक चीज याद रखिए कि इम्पोर्टेंट सबसे है कि यहाँ अगर रेजिस्टेंसेस नहीं है तो डेफिनेटली यहाँ से एक बहुत बड़ी शॉर्ट कवरिंग रैली हमें दिखेगी, जो हमें फिर से लेके जाएगी forty four three hundred and fifty के आसपास। banknifty के लिए एक, एक चीज है कि इंपॉर्टेंट फोर्टी फोर थाउजेंड का लेवल, forty three thousand nine hundred का लेवल यह बहुत इंपॉर्टेंट है, forty three thousand nine hundred and twenty से लेकर ट्वेंटी फाइव तक। सो ये लेवल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लेवल ब्रेक नहीं होना चाहिए कल के दिन। ये लेवल ब्रेक होता है तो डेफिनेटली बाहर थोड़े घबरा सकते हैं। और यहाँ पर फिन nifty का हम चार्ट लगा लेते हैं फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम पे, तो यहाँ पर भी सेम banknifty जैसा ही चार्ट दिख रहा है, कोई डिफरेंस नहीं, यहाँ पर भी हमारा व्यू सेम है। क्योंकि एक चीज याद रखिए, ये ऑलमोस्ट भाई भाई है दोनों इंडेक्स, तो ये चीज याद रखिए कि ऑलमोस्ट इनके चार्ट भी सिमिलर होंगे। सेम यहाँ पर भी अगर आप जैसे कि देख सकते हो रेंज में ही है, यहाँ पर हम टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगा के देखते हैं। टेक्निकल एंड ऑप्शंस लेवल लगाने के बाद यहाँ पर क्या दिख रहा है हमें क्लियरिटी, सेम यहाँ पर भी दो इंपॉर्टेंट लेवल है डी एस डब्ल्यू एस। तो अगर एक चीज याद रखिए, नीचे में डाउन साइड में अगर support है तो कभी भी एग्रेसिवली सेल नहीं करना है। एग्रेसिवली सेल करोगे और रॉक मार्केट हो सकता है कि वापस यू टर्न इतनी तेजी में करे कि आपको वो एस एल भी काटने का मौका ना दे। तो यहाँ पर हमें वेट एंड वॉच करना होगा। गैप अप ओपन होता है डब्ल्यू आर डी आर के पास या सस्टेन करेगा फर्स्ट सेशन में और फिर निकलेगा तो एक अच्छी रैली मिल सकती है। सेम वे अगर फ्लैट ओपन होता है तो कुछ नहीं, हाथ नहीं लगाना है, हमें वेट करना होगा एक रेंज बनाने के लिए। एक रेंज बननी चाहिए पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे के लिए, और वो रेंज को अपसाइड या डाउन साइड में हम ट्रेड कर सकते हैं। सो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। और देखते हैं कल लाइव मार्केट में अगर कुछ अच्छा ट्रेड बनता है डेफिनेटली प्रीमियम ग्रुप में हम हमारी live market analysis वीडियो और स्क्रीनशॉट चार्ट का स्क्रीनशॉट शेयर करेंगे। ये वीडियो आपके इन्फॉर्मेशनल पर्पस के लिए, कृपया करके अपने रिस्क को मैनेज करके ट्रेड कीजिए। TradeClue के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कमेंट और शेयर करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।